युवा पुलिस सार्जेंट डेविड वाटर्स और उनके पुराने बॉस और दोस्त लेफ्टिनेंट जिम स्टोन दोनों लास वेगास मेट्रोपॉलिटन पुलिस विभाग की एविडेंस मैनेजमेंट यूनिट में काम करते हैं। मोहभंग और अपनी नौकरी से ऊब चुके, उन्हें आर्थिक रूप से गुजारा करना भी मुश्किल लगता है। मामले की फाइलों को देखने के दौरान जिम को एक रहस्यमय मामले का पता चलता है, एक निम्न स्तर का ड्रग डीलर जिसे जेल से बाहर निकाल दिया गया था, डॉलर दो सौ शून्य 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 नकद के साथ भुगतान किया गया था। यह दर्शाता है कि इस डीलर के पास बड़ी मात्रा में धन है। अपने छुट्टियों के दिनों का उपयोग करते हुए जिम उस होटल में अस्वीकृत अंडरकवर निगरानी करता है, जहाँ ड्रग डीलर काम करता है। उसे पता चलता है कि डीलर के गिरोह द्वारा चलाए जाने वाले सभी माल को एक इमारत में ले जाया जाता है और कभी बाहर नहीं निकाला जाता है। डेविड काउंटी योजना कार्यालय से ब्लूप्रिंट प्राप्त करता है और पता चलता है कि गिरोह ने इमारत में एक औद्योगिक फ्रीजर के पीछे एक बड़ी तिजोरी बनाई है। यह महसूस करते हुए कि यह बेपर्दा है, जिम और डेविड तिजोरी में घुसने और सामग्री चोरी करने का फैसला करते हैं। वे तिजोरी के सटीक स्थान का पता लगाते हैं और सुरक्षित दरवाजे में ड्रिल करने के लिए जर्मनी से एक फर्श स्टैंडिंग ड्रिल प्रेस और हीरे की नोक वाली ड्रिल प्राप्त करते हैं। वे अपनी सर्विस पिस्टल के बदले इस्तेमाल करने के लिए ब्लैक मार्केट आग्नेयास्त्र भी खरीदते हैं। एक भ्रष्ट सहयोगी से अवैध रूप से अर्जित नकदी के साथ सब कुछ के लिए भुगतान करते हैं। जटिल योजना के लिए उन्हें फ्रीजर के ऊपर आवासीय अपार्टमेंट से सुरक्षित दरवाजे में ड्रिल करने की आवश्यकता होती है, ताकि वे फेलसेफ दरवाजे के ताले को ट्रिगर किए बिना तिजोरी पर हमला कर सकें। अधिकांश चोरी की योजना सावधानीपूर्वक विस्तार से बनाई गई है, लेकिन जो भी लक्षित अपार्टमेंट में है, उससे निपटने की योजना अस्पष्ट है। चोरी के दिन दोनों फ्रीजर के ऊपर के अपार्टमेंट में घुस जाते हैं, लेकिन वे दो रहने वालों, एक पुरुष और एक महिला को बहुत अच्छी तरह से नहीं संभालते हैं। वे दोनों को रोकते हैं और उनका गला दबाते हैं, लेकिन थूकने की घटना के बाद जिम ने उस आदमी को गोली मार दी और मार डाला। वे कंक्रीट के माध्यम से जाने वाली दो नियमित ड्रिल बिट्स का उपयोग करते हैं, जो दो स्थानों को विभाजित करती हैं।
फिर वे सुरक्षित दरवाजे में जाने के लिए डायमंड टिप ड्रिल का उपयोग करते हैं, लेकिन जब ड्राइव बेल्ट टूट जाती है तो ड्रिल प्रेस काम करना बंद कर देता है। कोई अतिरिक्त बेल्ट नहीं होने के कारण दोनों छेद को खत्म करने के लिए एक तात्कालिक विस्फोटक का निर्माण करते हैं। एक बार छेद पूरा हो जाने के बाद जिम एक लंबे लचीले सिस्टोस्कोप का उपयोग करके तिजोरी के गिलास देखता है, जबकि डेविड तिजोरी के डायल में हेरफेर करता है। जैसा कि प्रत्येक संख्या की पहचान की जाती है, डेविड इसे सुरक्षित द्वार पर लिखता है। जब दरवाज़ा खोला जाता है तो दोनों को पता चलता है कि उच्च तकनीक वाली तिजोरी असाधारण उच्च मूल्य के रत्नों और नकदी से भरी हुई है। जिम खुश है, लेकिन डेविड चिंतित हो जाता है कि गिरोह से इतने सारे कीमती सामान चुराने से उन्हें ट्रैक करके मार दिया जाएगा। वे छोड़ने की तैयारी में सफ़ाई करने के लिए अपार्टमेंट में लौटने का फैसला करते हैं और डेविड उसके पीछे की तिजोरी को बंद कर देता है क्योंकि दोनों वापस ऊपर जाते हैं। अपार्टमेंट में डेविड जीवित महिला बंधक के लिए सहानुभूतिपूर्ण हो जाता है। वह डेविड से अपने पति को फोन करने के लिए कहती है ताकि वह यह सुनिश्चित कर सके कि उसके तीन साल के बेटे की देखभाल की जा रही है। डेविड इससे सहमत है और जो भी फोन का जवाब देता है, उसके साथ महिला की बहुत संक्षिप्त बातचीत होती है। वे ड्रिल बिट को तोड़ते हैं और चर्चा करते हैं कि उनके जाने से पहले क्या किया जाना बाकी है। जब जिम और डेविड तिजोरी में लौटते हैं तो जिम को पता चलता है कि डेविड ने न केवल सुरक्षित दरवाजे को फिर से बंद कर दिया बल्कि संयोजन संख्याओं को भी मिटा दिया। गुस्से में जिम ने डेविड को बंदूक की नोक पर धमकी दी, उसे तिजोरी खोलने के लिए मजबूर किया। कीमती सामान बैग में लाद दिया जाता है और जिम उनकी वैन में बैग लोड करना शुरू कर देता है। लेकिन डेविड महिला को मारने जाता है, वह ठंडे पड़ जाता है और इसके बजाय जिम को गोली मार देता है। एक संक्षिप्त गोलीबारी के बाद आखिरकार जिम मारा जाता है। डेविड सभी कीमती सामान वापस तिजोरी में लौटाता है और महिला को वैन में बंधक बना लेता है, यह वादा करते हुए कि जब वे शहर से काफी दूर हो जाएँगे तो वह उसे छोड़ देंगे। चूँकि वे सड़क के एक सुनसान खंड पर गाड़ी चला रहे हैं, वैन अन्य वाहनों से घिरी हुई है, जिसमें एक ठेकेदार का ट्रक भी शामिल है, जिस पर एक कंपनी का फोन नंबर अंकित है, वही फोन नंबर जिसे महिला ने डेविड से पहले कॉल किया था।
डेविड खुद को एक पुलिस अधिकारी के रूप में पहचानने का प्रयास करता है, लेकिन उसे गोली मार दी जाती है और फिल्म कार से भौतिक साक्ष्य के साथ बंद हो जाती है और साक्ष्य प्रबंधन भवन में सूचीबद्ध और संग्रहित किया जाता है, जहां डेविड और जिम काम करते थे।